अर याना में 92 MLA, 10 MP और कुल मिलांके 510 राज्य सवागे जोने जावे हैं ज़र याना में MLA MP का कोई लेक्शन लड़या जावा है नें तो किसाना ने एक मुद्दा बनाया जावा है, जबाना ने एक मुद्दा बनाया जावा है लेकिन आज ज़िए किसान अपने अपकी खातिर लड़न लाग रहे हैं उन्हें 90 MLA में ते हैं और 10 MP में ते हैं कोई भी उनके गैलपन खड़या इन शिर्फ अपना गोट बेंट ना मतलब है चाहिए कड़य का कोई भी खाग काठे के दार हो या फिर मैं को किसी भी अरिया का MLA या किसी भी अरिया का MPO जो जुथे दिला से दिया गए नि कि अम ते मान पन्यों कर देंगें किसाना के साथ में खड़े रहांगे और किसाना की आए दोगुनी करके जावागे आज हुए इठेकी तार आज हुए लोग पताने कौन सी कॉट्थी मं जाके बैठीगे पता आनि कुछ से दिवार के पिछे हो चुपके यह बात प्राणिस में तबी चाल दिया है और आज भी आम यह बात कवा हूं यदि किसान में अपड़ी अपकी लड़ाई लड़नी है नी तो वह खुद लड़नी पड़ेगी कोई उसका साथ देन में लिया हुगा और जिस दिन कि अपना होट सौज समझ कर देना शुरूब देगा ने उस दिन सरोग每 शुरू कर देगा ने उस दिन यकीन मानके चलियो जो किसान होगा उसका सब और उन्चा दरजा मानने जावागा और उसने कोई भी पछे किसान का बैटा जदे किसान का भाई जदे खुद किसान किसे काम ने करें उसकी स्थिती ने भैसुस करें वागई में वोट लेड़ की खातिर तो और कोई कर देगर है कि मैं किसान का बैटा हूं अपने संखर्स के साथ में चालन लाग रहे हैं किसान के संखर्स के साथ में चालन लाग रहे हैं उनका साथ देण लाग रहे हैं और सच्चा नेता वही है जो किसान का साथ देव हैं ना दो जूठे दिला से और जूठे वाइदे जूठे वचन पहले भी वोट मिल दे रहे है इस देम आ गया है किसान को अपने देसीनर अपने इंप्रोधी न समझे उसके बाद सोच समझे अपने वोट का फैसला करें अपने वोट के साथ साथ में वो सरकार चुने उस बाई न चुने जो वाकई में उसका साथ रिंदा हो न तो देश में इतनी MLA चुने जाओं हैं दे किसान के बारे में कोई नहीं सूचता किसान की वैथा के बारे में कोई नहीं सूचता किसान की स्थिती में कोई नहीं सूचता यदि किसान अगयवड है तो वाटर कैनन के अगल है वो दबा दिया जावा है इस बरी सरदी में इतना ठंडा प्माडी उस्ते उपर गिराया ज सोच के भी मतल बितना गुरा लागता है सब्दन हमने बयानी करते हैं